अगर आपको लंबे समय से पतली लैट्रिन हो रही हो, पतली लैट्रिन होने के साथ वजन कम हो रहा हो या कभी भी आपके लैट्रिन में खून आए तो अवश्य अपना colonoscopy कराएं। लंबे समय पतली लैट्रिन होना या लैट्रिन में खून आना एक कोई गंभीर बीमारी का इंडिकेशन हो सकता है। colonoscopy जो जांच है उसमें हम लैट्रिन के रास्ते दूरबीन से पूरी बड़ी आंत का चेकअप करते हैं और कोई अल्सर बना हो या कोई घाव हो या कोई पॉलिप हो या कोई कैंसर जैसा बड़ा रोग हो, वो इस एक जांच से 100% पकड़ में आता है। तो अपने लक्षण को नज़रअंदाज ना करें। अगर लैट्रिन में काला या लाल खून आता है, अगर आपका खून कम हो रहा हो और आपको समझ नहीं आ रहा हो ये कम क्यों हो रहा है, तो अवश्य अपनी colonoscopy करवाएं।